नमस्कार, आदाब, मैं हूं प्रवीण और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक का डेली राउंड-अप शो। आइए नजर डालते हैं आज की मुख्य सुर्खियों पर। किसान समिति का कहना है कि उच्च न्यायालय में रिलायंस का हलफनामा झूठे दावों से भरा है। वार्ता में बुलंद हुई मांग, न बारिश न सर्दी से डरे किसान। ब्रिटिश कोर्ट का बड़ा फैसला, विकीलीक्स संस्थापक जूलियन असांज को अमेरिका प्रत्यार्पित नहीं किया जाएगा। हमारी चौथी और आखिरी खबर कोरोना अपडेट से। देश में पिछले 24 घंटों में 16,375 नए मामले, 201 मरीजों की मौत। रिलायंस के उसकी नेटवर्क अवसंरचना को नुकसान पहुंचाए जाने और उसके स्टोर को जबरदस्ती बंद कराए जाने के खिलाफ पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय का रुख करने के कुछ घंटों बाद अखिल भारतीय किसान संघर्ष समन्वय समिति ने कहा है कि अदालत में फर्म द्वारा दायर हलफनामा झूठे दावों से भरा है। देश में 250 किसान संगठनों का प्रतिनिधित्व करने वाली अखिल भारतीय किसान संघर्ष समन्वय समिति ने कहा है कि Relaince Industries द्वारा अदालत में दिया गया हलफनामा केवल अपने व्यावसायिक हितों की पूर्ति करने की एक चाल है। समिति ने एक बयान में कहा, Relaince Industries का हलफनामा झूठे दावों से भरा है कि वह कृषि बाजार में प्रवेश नहीं कर रही और खेती की जमीन पर कब्जा भी नहीं कर रही। रायगढ़, महाराष्ट्र और अन्य स्थानों पर भूमि के बड़े हिस्से को रिलायंस ने अपने कब्जे में ले लिया है और उसे कोई भी झूठा दावा करने से पहले उन भूखंडों को वापस कर देना चाहिए। रिलायंस ने कहा है कि देश में वर्तमान में जिन तीन कृषि कानूनों पर बहस हो रही है उनका इससे कोई भी लेना देना नहीं है और इससे किसी भी तरह से उन्हें लाभ भी नहीं है। हमारी दूसरी खबर के ग्राउंड रिपोर्ट में वरिष्ठ पत्रकार भाषा सिंह ने हरियाणा के पलवल में तीन कृषि कानूनों को वापस लेने के लिए धरने पर बैठे किसानों और उनके समर्थन में उतरी महिलाओं से बातचीत की।
तोड़ तोड़ के बंधनों को देखो बहने आती है, तोड़ तोड़ के बंधनों को देखो बहने आती है, ओ देखो लोगो देखो बहने आती है, ओ देखो लोगो देखो बहने आती है, आएगी जुल्म मिटाएगी वो तो नया जमाना लाएगी, वो तो नया जमाना लाएगी।
जितनी भीषण सर्दी और जिस तरह से गर्जन और तर्जन के बीच बड़ी संख्या में महिलाएं किसानों के पक्ष में पहुंची थीं, इसने माहौल को बिल्कुल दूसरे ढंग का रंग दिया। एक बात और, हमारे और आपके लिए ये निश्चित तौर पे बेहद कष्टकारी है देखना कि अन्नदाता भीगा हुआ खड़ा है, बारिश में खड़ा है, उसके बिस्तर भीग गए हैं, उसके टेंटों में पानी भर गया है, लेकिन किसान के हौसले इस बारिश में भी पस्त नहीं हुए। किसानों ने खुल के बोला कि यह बारिश उनके लिए वरदान के रूप में आई है। क्यों? क्योंकि अब बड़ी संख्या में उनके बाकी संगी साथी जो खेत में फसल के साथ बैठे हुए हैं, वे अब जुड़ सकते हैं, उन्हें सिंचाई का प्रबंध करने की ज़रूरत नहीं। वे ठोक बजाकर मोदी सरकार को चेतावनी दे रहे हैं कि मुकाबला उनका देश के अन्नदाता से है। उसका लठ, उसका आवाज़ बहुत मजबूत और बहुत दूर तक जाने वाला है।
ये जो बरसात है किसानों के लिए वरदान है। इस बरसात से आंदोलन को और ताकत मिलेगी, क्योंकि वर्षा होने के कारण किसानों के सिंचाई की सुविधा मिल गई और किसान अब पंद्रह दिन बीस दिन के लिए आंदोलन के लिए और अपने घरेलू काम से मुक्त हो गया।
लेकिन बारिश में ठंड में बैठना भी तो
किसान आदि है, किसान भरी बरसात में खरीफ की फसल पैदा करता है, कड़कड़ाती ठंड में किसान अपने खेतों में पानी चलाता है और यही तो आंदोलन है जिसमें किसानों की परीक्षा हो रही है, क्योंकि एक ऐसा आंदोलन जहां पे किसानों को अपने खेत, अपना खेत, अपना रोटी, अपनी जमीन, अपना देश, अपना तिरंगा बचाने के लिए लड़ रहा है, तो इतनी बड़ी लड़ाई में छोटी मोटी कुर्बानियां तो किसानों को देना पड़ेंगी।
किसानों को भरोसा है कि रिपब्लिक डे, गणतंत्र दिवस पर वे जब बड़ी संख्या में देश की राजधानी की तरफ कूच करेंगे अपनी बातों को मनवाने के लिए, तीन खौफनाक कृषि कानूनों को वापस करने के लिए, तो बड़ा जनसमूह उनके पक्ष में खड़ा होगा। वे खिल के बोलते हैं बिल्कुल साफ-साफ कि पुलिस भी उनके साथ है, क्योंकि वहाँ उनके ही बच्चे हैं। अब आगे अंजाम मोदी सरकार किसानों का क्या करना चाहती है, यह तो आने वाले दिन बताएंगे, लेकिन वार्ता के दौर में किसान न थक रहा है न पीछे हट रहा है।
खेती जिसने की हो उसको पता है खेती से क्या हो रही है उसको, जिसको कुछ पता ही नहीं है, एसी में बैठे हुए हैं, उनको ये नहीं दिख रहा है कि आज बारिश में किसान इस बारिश में संघर्ष कर रहा है। देश का राजा वो अपने एसी में बैठा हुआ और आज तक एक व्यक्ति भी नहीं दे रहा है किसान के साथ में क्या हो रहा है। इससे ज्यादा क्रूर शासक क्या होगा जिसको जनता की परवाह ही नहीं है। इससे तो जो पहले शासक थे अंग्रेज, कम से कम हमको उनसे लड़ने का ये तो था कि हम विदेशों से लड़ रहे हैं, लेकिन आज भारत का किसान अपने खून से ही स्वयं युद्ध कर रहा है कि हमको अपने खून से आज़ादी कैसे मिले।
मौसम कितना ही खराब क्यों ना हो, सर्दी कितनी ही तेज़ क्यों ना हो, कितने ही किसान शहीद क्यों ना हो रहे हों, लेकिन किसानों के हौसले बहुत मजबूत हैं।
वे हर हाल में देश की राजधानी का द्वार तभी छोड़ेंगे जब ये कानून वापस होंगे, क्योंकि ये कानून उनके लिए मौत की सज़ा के बराबर हैं और उन्हें किसी भी सूरत में यह गवारा नहीं। जिस तरह से पलवल में महाराष्ट्र से लेकर मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश के किसान और महिलाएं जुटी हैं, उससे ऐसा लगता है कि उनका कारवां लगातार बढ़ता जा रहा है।
U.K के एक न्यायाधीश ने विकीलीक्स के संस्थापक जूलियन असांज के प्रत्यर्पण के लिए अमेरिका की अपील को खारिज कर दिया है। संयुक्त राज्य में क्रूर जेल की स्थिति के कारण असांज के आत्महत्या करने के उच्च जोखिम का हवाला देते हुए न्यायाधीश Vannessa Baraitser ने सोमवार 4 जनवरी को अपने फैसले की घोषणा की। असांज की जमानत अर्जी पर बुधवार को सुनवाई होगी। अभियोजन पक्ष ने संकेत दिया है कि वह अपने फैसले की अपील करेगा। असांज को इस समय अमेरिका में कुख्यात एस्पियोनाज एक्ट और computer fraud and abuse act के तहत आरोपित किया जा रहा है। वह जासूसी और साइबर अपराधों सहित संघीय अपराधों के कुल 18 आरोपों का सामना कर रहे हैं, जिसके मुताबिक उन्हें 175 साल की सजा भी हो सकती थी। 2020 में एक सुपरसीडिंग चार्ज दायर किया गया था। इस मामले को दुनिया भर में प्रेस की स्वतंत्रता के लिए एक महत्वपूर्ण रूप में देखा गया था। हालांकि न्यायाधीश ने अभियोजन पक्ष के तर्कों से काफी हद तक सहमति व्यक्त की और केवल आत्महत्या के जोखिम के कारण प्रत्यर्पण की अपील को खारिज कर दिया। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय द्वारा आज मंगलवार 5 जनवरी को जारी आंकड़ों के अनुसार देश में पिछले 24 घंटों में कोरोना के 16,375 नए मामले सामने आए हैं। इसके अलावा कोरोना से आज 201 मरीजों की मौत हुई है। साथ ही इसी बीच देश भर में कोरोना से पीड़ित उनतीस हजार इक्यानवे मरीजों को ठीक किया जा चुका है और कुल एक्टिव मामलों में से 12,917 मामले कम हुए हैं। देश में कोरोना के मामलों की संख्या बढ़कर एक करोड़ तीन लाख छप्पन हजार आठ सौ चवालीस हो गई है, जिनमें से अब तक एक लाख उनचास हजार आठ सौ पचास मरीजों की मौत हो चुकी है। स्वास्थ्य मंत्रालय की ताजा जानकारी के अनुसार देश में रिकवरी रेट बढ़कर छियानवे दशमलव तीन दो फीसदी हो गया है, यानी कुल मरीजों में से अब तक निन्यानवे लाख पचहत्तर हजार नौ सौ अंठावन मरीजों को ठीक किया जा चुका है। देश में अब एक्टिव मामलों की संख्या घटकर दो दशमलव दो तीन फीसदी यानी दो लाख इकतीस हजार छत्तीस रह गई है। आज के एपिसोड में बस इतना ही। न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही देश और दुनिया की अन्य खबरों के लिए हमारी हिंदी और इंग्लिश वेबसाइट भी जरूर देखें। फेसबुक, इंस्टाग्राम और ट्विटर पे हमें फॉलो करें। न्यूज़ क्लिक देखने के लिए शुक्रिया।